महासमुंद जिले में साइबर सेल और थाना सिंघोड़ा पुलिस की टीम ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए luxury Ford Eco Sport car से लाखों रुपए के सोने के आभूषण और चांदी की सिल्ली का अवैध परिवहन करते हुए दो व्यक्तियों को पकड़ने में सफलता हासिल की है। दरअसल सिंघोड़ा पुलिस टीम द्वारा अंतर्राज्यीय चेक पोस्ट रहटीखोल उड़ीसा बॉर्डर के पास संदिग्ध वाहनों की चेकिंग की जा रही थी, तभी बरगढ़ उड़ीसा की तरफ से फोर्ड कंपनी की इको स्पोर्ट कार तेज रफ्तार से छत्तीसगढ़ की ओर से आ रही थी। वहीं इस कार को चेक पोस्ट के पास रोका गया, जिसमें दो व्यक्ति सवार थे, जिनसे पूछताछ करने पर और संतोषप्रद नहीं पाए जाने पर वाहन की तलाशी ली गई। तलाशी के दौरान कार में चार नग चांदी की सिल्ली वजनी तेईस दशमलव सात सौ नब्बे किलोग्राम और इस्तेमाली आभूषण सोना वजनी इक्यासी ग्राम बरामद किए गए। बरामद किए गए सोने चांदी के आभूषणों की बाजार की कीमत लाखों में बताई गई है। वहीं आरोपियों से बरामद सोने चांदी के आभूषण को पुलिस ने बरामद कर थाना सिंघोड़ा में धारा 102 के तहत आगे की कार्रवाई के लिए सूचना डीआरआई टीम को दी गई है। सरायपाली से संदीप अग्रवाल की रिपोर्ट।